मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार। तो शुरू करते हैं आज क्लास, और आज क्लास में हम आपको प्रश्नावली 5.1 के प्रश्नों को हल करवाएंगे। प्रश्नावली 5.1 का बेसिक पढ़ा चुके हैं। जिस स्टूडेंट ने प्रश्नावली 5.1 का बेसिक नहीं पढ़ा उसको प्ले लिस्ट में मिल जाएगा, पढ़ लेना। इस क्लास में प्रश्नावली 5.1 के प्रश्नों को हल करवाएंगे। तो प्रश्नों को हल करने से पहले अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक कर दें। अगर इस चैनल से जुड़ना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो। बेल आइकन इसलिए प्रेस कर लो क्योंकि जब हम वीडियो अपलोड करते हैं तो यूट्यूब द्वारा सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। अगर पुराने स्टूडेंट हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड सर्किल में शेयर करो। तो पहला प्रश्न हम पढ़ लेते हैं, क्या दिया है, क्या हमसे मांगा गया है। यहाँ पर लिखा है सिद्ध कीजिए कि फलन f x equal 5x minus का 3। फिर बताया गया x बराबर 0, x बराबर -3 तथा x बराबर 5 पर संतत है। तो यहाँ पर बताया गया है कि फलन जो है सिद्ध करना है संतत है, और x के मान कितने दिए गए, 3 दिए गए। जो x के मान दिए गए उनको बिंदु भी बोलते हैं। जैसे x बराबर 0 बिंदु पर सिद्ध कर देना है फलन संतत है, x बराबर -3 बिंदु पर सिद्ध कर देना है फलन क्या है, संतत है, x बराबर 5 बिंदु पर फलन सिद्ध कर देना है कि संतत है। तो 3 हमें मान दिए गए हैं x पर, और अलग अलग मान पर सिद्ध करना है fx क्या है, संतत है। यहाँ पर संतत लिखा है तो संतत बोलेंगे। जैसे पार्ट 5 क्या है, सांतत, यहाँ पे लिखा है सांतत तथा अवकलनीयता, तो सांतत बोलते हैं, संतत बोलते हैं, सततता बोलते हैं। हमने आपको बेसिक में बताया कि सांतत के 3 नाम हैं, पहला सांतत है, दूसरा संतत और तीसरा सततता। तो इनमें से आपको प्रश्न में लिखा हुआ मिल जाएगा, और जो प्रश्न में लिखा हुआ मिल जाए उसी को आप उसके हल में यूज करना। जैसे यहाँ पे संतत लिखा है तो आपको संतत ही लिखना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, फलन का मान लिख लेते हैं, आपको अच्छे से पढ़ लेना है। तो इसका हल आप लोग देखो, प्रश्न नंबर पहला हमने डाल दिया है। सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे क्या करना है, दिया गया फलन लिख लेना है। फलन fx बराबर, देखो वहां पर कितना है, 5x minus का 3, ठीक है। अब x बराबर 0 पर, ठीक है, पहले हम सिद्ध कर देंगे, उसके बाद में जब सिद्ध हो जाएगा 0 पर, फिर -3 पर सिद्ध करेंगे, फिर 5 पर करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिख देते हैं, x बराबर 0 पर सांतत्य की जांच, या अगर संतत लिखा है प्रश्न में तो आप लोगों को संतत लिखना है।
संतत की जांच। अब आप लोग कहोगे कि सर यहाँ पर आपने जांच क्यों लिखा है? देखो प्रश्न में बोला गया है सिद्ध कीजिए, ठीक है, लेकिन आपको लिखना पड़ेगा x बराबर 0 पर संतत की जांच। जांच तो करेंगे और जांच में क्या पाएंगे कि फलन क्या होगा, संतत होगा, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको हम बता देते हैं संतत के लिए फार्मूला क्या होता है, एफ ए बराबर एफ ए प्लस 0 बराबर एफ ए माइनस 0, ठीक है। ये आप लोग जानते हो, इसे बोलते हैं RHL। क्या बोलते हैं? RHL बोलते हैं दक्षिण पक्ष सीमा, और इसको क्या बोलते हैं? वाम पक्ष सीमा, लेफ्ट हैंड लिमिट LHL। ये हमने आपको बेसिक में बताया कि कैसे इसका मान निकालते हैं और इसका भी बताया कैसे मान निकालते हैं। अगर बेसिक नहीं आप लोगों ने पढ़ा है पार्ट 5 का प्रश्नावली 5.1 का, तो आप लोग ज़रूर पढ़ लेना, क्योंकि अगर बेसिक आप लोगों के समझ में आ गया तो हम ये आपसे वादा करते हैं कि प्रश्नावली 5.1 के जब प्रश्नों को हम हल करवाएंगे तो आपको ऑटोमेटिक समझ में आएंगे। तो इसीलिए हम आपको डीपली बता रहे हैं कि इसका मान निकाल चुके हैं, बेसिक में बताया था और इसका भी निकाल के बताया था, एक उदाहरण लिया था और इसका भी हमने बताया था कि कैसे मान निकालते हैं। ये फार्मूला x बराबर a पर होता है, ये फार्मूला x बराबर a पर होता है और यहाँ पर क्या है, x बराबर 0, तो a के स्थान पर आपको क्या रखना है, 0। तो f0 का मान निकालो, हमने आपको बताया इसका मान डायरेक्ट आपको निकाल लेना है, ठीक है। कैसे? फलन में आपको रख देना है 0, जहाँ जहाँ x है वहाँ पे 0 रख देना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 5 इंटू 0 माइनस का 3 इंटू करेंगे, 0 मिलेगा यहाँ पर और माइनस का 3, हल किया माइनस का 3 मिला, ठीक है। इसका मान तो पता चल गया। अब आपको RHL निकालना है, दक्षिण पक्ष सीमा, ठीक है। और एक बात हमने आपको बताई बेसिक में कि RHL और LHL याद करने की ट्रिक, देखो प्लस है तो RHL, minus है तो LHL, या कहने का मतलब मेरा है कि अगर प्लस की लिमिट है तो RHL और माइनस की लिमिट है तो LHL। ऐसे करके याद रखना, कभी जीवन में नहीं भूलोगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, RHL लिख देते हैं, ठीक है। दक्षिण पक्ष सीमा, RHL का मतलब जानते हो, हम पहले फार्मूला लिख देते हैं, यही फार्मूला होता है x बराबर मतलब a पर। अगर चाहो तो डायरेक्ट आपको मान रख लेना है, हमने आपको बताया कि जो पहले लिखा होता है वो x का मान होता है। तो यहाँ पर 0 है, 0 रख लो। ये जो है बाद वाला 0, ये किसका होता है, लिमिट का होता है। आगे चल के क्या बन जाता है, h बन जाता है। तो यहाँ पर देखो लिमिट h tends to 0 f 0 plus h। यही आप लोगों को सीख लेना है। जो पहले लिखा होता है वो x का मान होता है, जो बाद में लिखा होता है वो लिमिट का होता है। क्या लिमिट का होता है? ये 0 है, लिमिट का है, आगे चल के क्या बन जाता है? h, जब हम लिमिट का यूज करते हैं, ठीक है। अब आपको पता है कि हम इसका मान कैसे निकालेंगे, थोड़ा सा हल करेंगे। Limit h tends to 0, 0 में h को प्लस करें कितना मिलेगा? एफ एच रहेगा, एच ही मिलेगा। 0 में प्लस करो एच तो एच रहा। अब आपको क्या करना है, एफ एच का मान निकालना है। कहाँ से निकलेगा? जो फलन का मान दिया गया है वहीं से निकलेगा। हमने आपको यही बात बताई कि आपको क्या करना है, एक्स के स्थान पे क्या रख देना है, एच रख देना है, तो एफ एच का मान ज्ञात हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो, जहाँ जहाँ आपको एक्स दिख रहा है वहाँ पर एच रख देना है, तो एफ एच का मान पता चल जाएगा। एक जगह एक्स है, एक जगह आपको एच रख देना है। तो देखो यहाँ पे लिमिट h tends to 0, अब रखो यहाँ पे तो 5h minus का 3, ठीक है। अब लिमिट को हटाएंगे और h के स्थान पे 0 रख देंगे, डायरेक्ट रखेंगे। क्यों रखेंगे? हमने आपको बताया कि जब फॉर्म बनती है 0 अपॉन 0 या बनती है इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट, और ये आगे चल के यही बन जाती है, ये जो है 0 अपॉन 0 बन जाती है। जैसे इनफाइनाइट को कैसे लिख दें, 1 अपॉन 0, और इस वाले इनफाइनाइट को क्या लिख दें, 1 अपॉन 0, तो ये ऊपर पहुंच जाएगा और ये नीचे चला आएगा, तो 0 अपॉन 0 बन गई। समझ में आ रहा है ये सब? कहने का मतलब है इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट आगे चल के ये 0 अपॉन 0 बन जाती है। जब फॉर्म बनती है तो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट लिमिट का मान नहीं रखते हैं। और फॉर्म कब बनती है हम आपको बता देते हैं। जैसे 0 अपॉन 0 या इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट एक ही बात होती है। जैसे साइन थीटा अपॉन थीटा, ये हमने बेसिक में आपको बताया था, थीटा टेंस टू 0। जब हम लिमिट का मान रखते हैं तो लिमिट हटा देते हैं, यहाँ पे थीटा है तो थीटा के स्थान पे आपको 0 रख लेना है। तो लिमिट हटाएंगे तो हम रफ कार्य बता रहे हैं सबसे पहले। चलो रखो साइन 0 अपॉन 0, साइन 0 का मान कितना होता है 0 अपान में 0, क्योंकि थीटा जहाँ जहाँ पे 0 रख दिया तो ये फॉर्म बन गई। कहने मतलब है जब फॉर्म बन जाती है तो हम लिमिट का मान डायरेक्ट नहीं रखते हैं। और फॉर्म कब बनती है आपको ट्रिक बता देते हैं। जब प्रश्न में फलन अंश बटे हर में दिया जाए तो फॉर्म बनने की संभावना होती है, लेकिन जब एफ एक्स का मान केवल और केवल अंश में, केवल और केवल अंश में दे दे, ठीक है, तो फॉर्म नहीं बनेगी, ना 0 अपॉन 0 बनेगी, ना इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट बनेगी। याद रखना, जब अंश में एफ एक्स का मान दिया जाए तो फॉर्म नहीं बनेगी, जब अंश बटे हर में दिया जाए तो फॉर्म बनने की संभावना होती है। अगर फॉर्म बनती है तो हम क्या करते हैं, डायरेक्ट लिमिट का मान नहीं रखते हैं, क्या करते हैं, पहले इसे सरल करते हैं। सरल का मतलब है कि जो फॉर्म बना रहा है उसको कैंसिल करते हैं। जैसे साइन थीटा अपॉन थीटा है, तो हमने बेसिक में आपको बताया कि एक अवकलन का रूल होता है। क्या होता है? अवकलन का रूल। अंश का अलग अवकलन करेंगे और हर का अलग अवकलन करेंगे। जब फॉर्म बनती है, याद रखना, जब फॉर्म बनती है तो अंश का अलग अवकलन करते हैं, हर का अलग अवकलन करते हैं। अब देखो यहाँ पर जब अवकलन करेंगे अंश में limit theta tends to 0, sine theta क्या होता है बताइए, कॉस थीटा, ठीक है। अवकलन होता है, फर्स्ट ईयर में थोड़ा बहुत सीखा है, उतने से ही काम चल जाएगा। अब यहाँ पर थीटा का क्या होता है, 1 होता है, ठीक है। अब लिमिट हटाएंगे, अब थीटा के स्थान पे 0 रख दें, क्यों? अब फॉर्म बनेगी नहीं। क्यों नहीं बनेगी? क्योंकि नीचे वाला तो है ही नहीं, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि फॉर्म तभी बनती है जब अंश बटे हर में दिया जाए। संभावना होती है, बनती भी है और नहीं भी बनती है। जब बन जाए तो आपको क्या करना, अवकलन कर देना, अंश में अलग कर देना और हर में अलग कर देना। फिर उसके बाद देखेंगे लिमिट हटा के अगर हम मान रख रहे हैं फिर भी फॉर्म बन रही है, फिर अवकलन करो, फिर दोबारा भी अवकलन होगा। जब जब फॉर्म बनती है 0 अपॉन 0 या इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट, तो अवकलन कर दो, अंश का अलग कर दो, हर का अलग कर दो। और किसके सापेक्ष करोगे, जो यहाँ पे थीटा है ना, यहाँ पे इसी के सापेक्ष अवकलन होता है। जब अवकलन कर लिया, अब देखो लिमिट हटाएंगे ना, थीटा के स्थान पे 0 रखो, अब फॉर्म नहीं बनेगी, अपॉन में 1 है, कितनी आई आंसर शीट 1। और ये हमने आपको बेसिक में बताया भी था, ये सब जो स्टूडेंट नहीं जानते हैं उनके लिए हमने फिर रिपीट करके बता दिया है। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि लिमिट का मान डायरेक्ट कब रखते हैं और कब नहीं रखते हैं, ये बात आपको पता हो। जैसे यहाँ पर हम लिमिट हटा लेंगे और एच के स्थान पे 0 रख देंगे। क्यों रख देंगे? डायरेक्ट रख देंगे, फॉर्म तो बनेगी नहीं, क्योंकि फलन जो दिया गया अंश में दिया गया। जब अंश में दिया जाए तो डायरेक्ट आपको लिमिट हटा के रख देना है एच के स्थान पे 0। तो आंसर शीट कितनी मिलेगी यहाँ पे देखो, 5 का इंटू 0 में करेंगे, 0 मिला, माइनस का 3, तो हमें आंसर शीट मिली माइनस का 3 मिली है, ठीक है। अब देखो इसका मान और इसका मान बराबर आया है, तो तीसरी वाली और निकालेंगे। कहने का मतलब मेरा है कि LHL और निकालेंगे, ठीक है, बाम पक्ष सीमा। अगर इसकी आंसर शीट बाई चांस 2 आती और इसकी माइनस का 3, तो तीसरी वाली लिमिट नहीं निकालते, इन दो मान पर ही बता देते हैं कि fx क्या है, सांतत्य नहीं है या संतत नहीं है। लेकिन यहाँ पर बताया गया है कि सिद्ध कीजिए, तो सिद्ध करना है तो आपको पता है तीनों के मान क्या आएंगे, बराबर ही आएंगे। तो इसीलिए इसका मान माइनस का 3 आया और इसका मान क्या आया है, माइनस का 3। अब आपको LHL और निकालना है, आप लोग इसे नोट कर लो, ठीक है, हम इसी में काम कर लेते हैं।
यहाँ पर क्या करेंगे, आर है एल कर देते हैं। एल तो जानते हो माइनस की लिमिट होती है, यहाँ पे आ जाओ, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, थोड़ा सा हल करेंगे, माइनस का एच आएगा। अब यहाँ पर रखेंगे ना तो कितना मिलेगा, माइनस का 5h मिलेगा, ठीक है। माइनस का एच रखो तो माइनस का 5h, तो हमें माइनस का 5 इंटू 0 मिला, माइनस का 3, लिमिट हटा के एच का मान रख देना है। फिर यहाँ पे 0 मिला, माइनस का 3, तो हल किया तो हमें कितना मिला, माइनस का 3। कहने का मतलब है इंटू करोगे चाहे माइनस का 0 रखो और चाहे आप लोग प्लस का 0 रखो, इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो आंसर शीट हमें तीनों की क्या मिली, बराबर मिली। तो दो लाइनें लास्ट में आपको लिख देना है, इसको हम रफ कर देते हैं। दो लाइनें कौन सी लिखना है हम आपको बता देते हैं। देखो यहाँ पर that is लिख देना। That is का मतलब होता है अर्थात f0 बराबर f0 plus 0 बराबर f0 minus 0। Answer sheet क्या निकली थी, बराबर निकली थी तीनों की, माइनस का 3 निकली थी, ठीक है। इसका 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 तीनों का मान -3 निकला, तो आपको बराबर में लिख देना है, ठीक है। अब उसके बाद में आपको अता करके लिख देना है, क्योंकि अता तो एक बार लिखेंगे तो इम्प्लाई that लिखो, एक साथ लिख देंगे x बराबर 0, x बराबर -3 और x बराबर 5 पर एक साथ अता करके लिख देंगे। अभी अलग अलग आपको सिद्ध करना है तो एक लाइन ऐसा करके इम्प्लाई that करके लिखना पड़ेगी, ठीक है। अतः याद रखना एक प्रश्न में एक ही बार लिखा जाता है। तो इम्प्लाई that x बराबर 0 पर fx क्या है, संतत है। जो प्रश्न में लिखा होता है वही लिखेंगे। अगर प्रश्न में यहाँ पे सांतत लिखा होता है तो यहाँ पर सांतत लिखते हैं। अगर प्रश्न में संतत लिखा है तो आपको क्या लिखना है, संतत लिखना है। x बराबर 0 पर fx क्या है, संतत है। ये कंप्लीट हो गया x बराबर 0 पर। अब देखो आगे आप लोग x बराबर -3 पर, तो यहाँ पर हम चेंज कर देते हैं, माइनस का 3 रख लेते हैं। फिर वही मान निकालो, बराबर निकालेंगे पहले f -3 रखो, जहाँ जहाँ x है कितना रखो, माइनस का 3 रखो, तो कितना मिला, माइनस का 15 माइनस का 3 माइनस का 18 मिला, ठीक है। जब हमने माइनस का 3 यहाँ पे रखा तो 5 3 15 माइनस का मिला और माइनस का 3 जब हमने प्लस किया माइनस का 18 मिला। अब देखो RHL निकालो, f minus का 3 प्लस का 0, limit h tends to 0, f minus का 3 प्लस का h, ठीक है। आपको पता है जो आगे लिखा होता है x का मान होता है और जो बाद में लिखा होता है वो लिमिट का होता है। आगे चलिए क्या बन जाता है, h। यहाँ पर ये फिक्स होता है, ये क्या होता है, फिक्स होता है, यहाँ पर तो 0 ही रहेगा, ठीक है, ये बदलेगा। यहाँ पर अगर -3 है तो -3 आया, जब हमने 0 लिया था तो यहाँ पे क्या रखा था, 0, ये फिक्स होता है। लेकिन इसके बाद में क्या होता है, लिमिट जब हम यूज करते हैं तो ये 0 क्या बन जाता है, h बन जाता है। ये भी बात आपको पता हो। इसे हम थोड़ा सा रफ कर देते हैं, इतना समझ गए आप लोग। अब इसके आगे देखो करेंगे क्या, लिमिट h tends to 0 है, f minus का 3 प्लस का h। अब आपको क्या करना है, x के स्थान पर माइनस का 3 प्लस का h रख देना है, तो हमें किसका मान पता चल जाएगा, f minus 3 plus h का। तो कहाँ पे रखोगे, जो फलन दिया गया है फलन का मान उसी में रखेंगे, जहाँ जहाँ x है वहाँ पे रखो। तो इस तरफ देखना है आपको, ठीक है। तो कहने का मतलब है यहाँ पे 5 है तो पहले 5 लिख दो। पहले हम क्या करेंगे, लिमिट लिख देते हैं, लिमिट h tends to 0। यहाँ पे 5 है, 5 लिखो, और यहाँ पे x है, x के स्थान पे क्या लिख दो, माइनस का 3 प्लस का h, ठीक है, फिर माइनस का 3। अब थोड़ा सा हल करेंगे। हमने बताया है ये आंसर शीट किस में है, अंश में है, ठीक है, अंश में है तो चेक नहीं करेंगे। कहने का मतलब है हम रफ कार्य करते, अगर अंश बटे हर में होता, अंश बटे हर में होता तो हम रफ कार्य करते, देखते 0 अपॉन 0 बनेगी या नहीं। लेकिन यहाँ पर अंश में है तो हम चेक नहीं करेंगे फॉर्म बनेगी या नहीं बनेगी, डायरेक्ट आपको लिमिट का मान रख लेना है। डायरेक्ट रखो तो लिमिट हटाएंगे ना, एच के स्थान पे क्या रख देंगे, 0। जब लिमिट हटती है उसके बाद ही आपको एच का मान रख देना है, ठीक है। तो यहाँ पर कितना मिलेगा, 5 इंटू माइनस का 3 प्लस का 0 माइनस का 3। तो हल करेंगे, माइनस का 15 माइनस का 3 माइनस का 18 मिल गया। तो इसका मान और इसका मान बराबर निकला है, ठीक है। आप लोग इसे नोट करो। अब इसी में हम काम करेंगे, RHL निकल आई। अब इसी में हम क्या करेंगे, LHL। LHL जानते हो माइनस वाली जो होती है उसका मान और निकालना है। तो जब निकालते हैं तीसरी वाली का, जब इन दोनों का मान बराबर आता है, तो आप लोग नोट कर लेना। यहाँ पे देखो हम क्या कर लेते हैं, LHL, यहाँ पे केवल और केवल माइनस कर देते हैं, बाकी सारा सेम है। तो यहाँ पे देखो, ठीक है, आएगा उत्तर उतना ही, क्योंकि प्रश्न में बोला है सिद्ध कीजिए। तो देखो कितना आया, 5 3 15 माइनस 3, तो माइनस का 18 मिला है। तो तीनों के मान क्या निकले, बराबर निकले हैं। अब लास्ट में दो लाइनें लिख लेना, ठीक है। देख लो हमने RHL में ही काम कर लिया। आप लोग क्या करना, अलग अलग से नोट करना, आप लोग उसी में काम ना करना, क्यों आप कर ही नहीं पाओगे। तो देखो यहाँ पे देखो <clears throat> हम क्या करेंगे, लास्ट की दो लाइनें लिख देंगे, that is F minus का 3 इक्वल एफ माइनस का 3 प्लस 0 इक्वल एफ माइनस का 3 माइनस का 0। आंसर शीट क्या निकली थी, माइनस का 18 निकली थी, ठीक है। तीनों के मान बराबर आ गए, तो इम्प्लाई that x बराबर माइनस का 3 पर एफ एक्स क्या है, संतत है। ये भी कंप्लीट हो गया। अब आप लोग देखो आगे x बराबर 5 पर, ठीक है, इसको हम रफ कर देते हैं, आप लोग नोट करते रहा करो। और कोई आपको जैसे नहीं समझ में आता है जो हम बताते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बता दिया करो, ठीक है। तो अब देखो आप लोग x बराबर 5 पर, यहाँ पर हम जहाँ पे -3 था 5 कर लेते हैं। अब निकालो मान f5, ठीक है, यहाँ पे रखो, जहाँ पे x है कितना रखो, 5 रखो, तो इंटू करेंगे कितना मिलेगा, 25 माइनस का 3 कितना मिला, 22 मिला। अब इसके बाद में आपको RHL ये निकालना है, ठीक है। f5 plus 0 formula याद रखना, ये जो लिखते हैं फार्मूले के रिलेटिव ही लिखते हैं, कहने का मतलब है फार्मूला ही लिख देते हैं। जहाँ पे a है वहाँ पे x बराबर 5 रख देना है, और ये बाद वाला जो होता है ना 0, ये लिमिट का होता है। आगे चल के क्या लिख देते हैं, h लिख देते हैं, 5 प्लस h, ठीक है। अब आपको क्या करना है, मान निकालना है। कहने का मतलब मेरा है 5 प्लस h आपको रख देना है। यहाँ पर देखो जहाँ पे x है आपको क्या रख देना है, 5 प्लस h रख देना है, तो इसका मान पता चल जाएगा, यह 5 प्लस h का मान पता चल जाएगा। चलो रखो, तो पहले 5 को ऐसे लिखो, फिर x है ना कितना रखना है, 5 प्लस h और फिर माइनस का 3, ठीक है। ये भी क्या है, अंश में है, तो आपको क्या करना है, लिमिट हटा के डायरेक्ट h का मान रख देना है। तो देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, 5 5 प्लस का 0, जहाँ जहाँ h है, एक जगह h है तो एक जगह आपको 0 रखना है लिमिट हटा के। अब देखो हल करेंगे, 25 माइनस का 3, 25 में 3 जाएगा कितना मिलेगा, 22 मिलेगा। तो इसकी आंसर शीट और इसकी आंसर शीट क्या निकली, 22 निकली है दोनों की। अब आप लोग नोट कर लो, इसी में हम क्या करेंगे, काम करेंगे, LHL का मान और निकालेंगे, क्योंकि हमें पता है कि इसका मान 22 आया और इसका मान 22 आया, तो तीसरी वाली लिमिट का क्या आएगा, 22 ही आएगा। क्यों? क्योंकि प्रश्न बोला है सिद्ध कीजिए। तो देखो हम क्या करेंगे, यहाँ पर r के स्थान पे क्या कर लेते हैं, L कर लेते हैं, यहाँ पर हम माइनस कर लेते हैं और यहाँ पर माइनस कर लेते हैं और यहाँ पर क्या कर लेते हैं, माइनस कर लेते हैं। यहाँ पर क्या आएगा, माइनस आएगा। आंसर शीट उतनी आएगी, 55 25 माइनस का 3 22, ठीक है। तीनों का मान क्या निकला, सेम टू सेम निकला। तो आपको लास्ट में दो लाइनें लिख देना है, इसको हम रफ कर देते हैं, लास्ट में दो लाइनें लिख देना है यहाँ पे।
That is x बराबर, कहने मतलब है 5 पर आपने निकाला तो f5 equal f5 plus का 0 इक्वल f5 minus का 0। कितनी आंसर शीट निकली थी तीनों की? 22। अब इम्प्लाई that करके लिख दो, x बराबर 5 पर fx संतत है। तीनों मानों पर हमने क्या किया, फलन दिखा दिया है कि संतत है। अब अतः लिखो, अतः लिखो और यही आपको लिख लेना, fx जो है x बराबर 0 बिंदु पर, x बराबर -3 बिंदु पर तथा x बराबर 5 बिंदु पर संतत है। तो वही लिख लो, देख के लिख लो प्रश्न में, क्योंकि प्रश्न में बोला गया सिद्ध कीजिए तो वही देख के लिख लो। fx comma x बराबर 0 कामा x बराबर -3, फिर आगे देखो x बराबर क्या है, 5 है, लेकिन तथा लिखना है आपको, तथा x बराबर 5 पर संतत है। ये कंप्लीट हो गया पहला प्रश्न, ठीक है। कमेंट अमेंट कर दिया करो, आप लोग कमेंट नहीं करते हो और वीडियो को सभी स्टूडेंट लाइक नहीं करते हो। जितने स्टूडेंट इस वीडियो को देखते हैं सारे के सारे लाइक नहीं करते हैं। आपको कितनी मेहनत से हम पढ़ा रहे हैं, आपका काम है कि लाइक कर दिया करो, चैनल सब्सक्राइब कर दिया करो। चैनल नहीं सब्सक्राइब करते हो, अगर वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब ना करो, वीडियो को ना लाइक करो। अगर समझ में आ जाए तो ज़रूर वीडियो को लाइक कर दिया करो। अब देखो अगला वाला प्रश्न हम क्या करेंगे, हल करवाएंगे। पहला तो कंप्लीट हो गया, इसको हम रफ कर देते हैं। आप लोग देखो दूसरे में क्या बताया गया है, तब तक हम इसको रफ कर रहे हैं। आप लोग देखो दूसरा प्रश्न देखो, आप लोग यहाँ पर नंबर भी चेंज कर देते हैं और थोड़ा सा यहाँ पे रफ हो गया, दोबारा लिख देते हैं, दिया गया फलन ही लिखो। और एक बात याद रखना आप लोग, जब भी प्रश्नावली 5.1 के प्रश्नों को आप लोग हल करो तो इतना ध्यान रखना है कि fx जो है प्रश्न में मिलेगा, fx का मान दिया जाएगा प्रश्न में जरूर, और x का मान प्रश्न में मिलेगा। ये दो बातें आपको ध्यान रखना है, फलन का मान मिलेगा और x का मान मिलेगा, दो मान आपको दिए जाएंगे और x बराबर जो भी मान दिया जाएगा इसी पर आपको क्या करना है, संतत या तो बताएगा, चेक कीजिए या जांच कीजिए या फिर सिद्ध कीजिए, ठीक है। ये बात जरूर ध्यान रखना। अगर बाई चांस प्रश्न में x का मान ना मिले, जैसे fx तो 100% आपको मिलेगा, कभी कभी क्या होता है x का मान प्रश्न में ना मिले x का मान कभी कभी क्या होता है, प्रश्न में नहीं दिया जाता है। जैसे बात करें यहाँ पे देखो तीसरे वाले प्रश्न में यहाँ पे क्या बताया, निम्नलिखित फलनों के सांतत्य की जांच कीजिए। तो f x बराबर x minus 5 है, कहीं x का मान दिया गया नहीं दिया गया ना, इसमें दिया गया x का मान, यहाँ पे not equal है 5 को लेंगे नहीं, यहाँ पर भी not equal है -5 लेंगे नहीं। वैसे बताओ कहीं दिया गया नहीं दिया गया। जब x का मान प्रश्न में ना मिले, f x का मान 100% दिया जाएगा, कभी कभी x का मान दिया जाता है, कभी कभी नहीं दिया जाता है। जब ना मिले x का मान तो आपको a मान लेना है, x का मान क्या मान लेना, a। अब आपको पता है a क्या है, एक जनरली नंबर है। तो यहाँ पर क्या करते हैं, हम बिलोंग्स टू are कर देते हैं। कहने का मतलब है ए का मान आप 1 ले लो, चाहे 0 ले लो, चाहे -1 ले लो, चाहे ए बराबर 2 ले लो। कहने का मेरा मतलब है ए पर पता चल जाएगा तो सभी मानों पर पता चल जाता है, ठीक है। तो इसीलिए हम बोलते हैं जब x का मान प्रश्न में ना मिले तो आपको क्या लेना, ए लेना है, ठीक है। और ए पर अगर संतत है तो ठीक है, नहीं है तो नहीं होगा। लेकिन इससे ये पता चल जाएगा कि आर से ए का मान कुछ भी ले सकते हो, सभी पर होगा। अगर ए पर अगर संतत है तो सभी मानों पर क्या होगा, संतत होगा, इतना ध्यान रखना। तो इसको हम रफ कर देते हैं। अगला प्रश्न देखो, जब इस प्रकार का प्रश्न आएगा ना तो ए लेंगे। प्रश्न कौन सा है, 3 है, ठीक है। पहले तो 3 को हल नहीं करवाएंगे, पहले हम क्या करेंगे, प्रश्न नंबर 2 को हल करवाएंगे। 1 हो गया तो 2 पढ़ लेते हैं। यहाँ पे बताया x बराबर 3 पर फलन f x बराबर 2x² minus 1 के सांतत्य की जांच कीजिए। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि फलन का मान दिया गया है और x का मान भी दिया गया है। एक बात हमने बताई, प्रश्न में f x का मान 100% मिलेगा और x का मान दिया जाता है तो ठीक है, नहीं दिया जाता तो a लेते। तो यहाँ पे x बराबर 3 दिया गया है। तो सबसे पहले f x का मान रखो 2x² minus का 1। अब x बराबर 3 पर हम क्या करेंगे, चेक करेंगे, क्योंकि प्रश्न में लिखा है जांच कीजिए। तो जांच पे अगर फलन संतत आया तो लिख देंगे कि f x संतत है। अगर जांच पर तीनों के मान निकालेंगे पहले, तो अगर किसी एक का मान क्या आया, अलग आया तो संतत नहीं होगा। निकालेंगे हम तीनों के मान। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखो x बराबर 3 पर संतत की जांच, इतना सबसे पहले आपको लिखना पड़ेगा, x बराबर 3 पर संतत की जांच। चलो निकालो मान। पहले हम क्या निकालेंगे, f3 का मान निकालेंगे। रखो जहाँ पे x है आपको 3 रखना है, 18 माइनस का 1 कितना मिलेगा, 17। अब यहाँ पे क्या करना है, RHL का मान और निकालो, दक्षिण पक्ष सीमा। तो आपको पता है यहाँ पे 3 है, 3 प्लस का 0 ये जो हम लिखते हैं फार्मूले के रिलेटिव लिखते हैं। यहाँ पर 0 है तो क्या आ जाएगा, लिमिट जब हम लगाते हैं एच आ जाएगा। अब देखो इसका मान निकालो, एफ 3 प्लस एच मान निकालो फलन से, उसके बाद लिमिट का हम यूज करेंगे। तो 3 प्लस एच आपको रख देना है एक्स के स्थान पर, तो एफ 3 प्लस एच का मान पता चल जाएगा। तो जहाँ जहाँ आपको एक्स दिख रहा है वहाँ पर रख देना 3 प्लस एच। तो एक जगह दिख रहा है, एक जगह आपको रखना है 3 प्लस एच, और घातें कितनी हैं, 2 हैं, तो 3 प्लस एच की होल घात हम क्या कर देंगे, 2 लिख देंगे। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, लिमिट h tends to 0 लिखेंगे, 3 प्लस एच यहाँ पे डालो तो 2 इंटू 3 प्लस एच का होल स्क्वायर माइनस का 1, ठीक है। अब बताओ यहाँ पर हम डायरेक्ट लिमिट हटा के एच का मान रख सकते या नहीं रख सकते? रख सकते, क्योंकि हमें जो फलन दिया गया है वो अंश में दिया गया है, अंश में दिया गया है तो फॉर्म नहीं बनेगी, 100% फॉर्म नहीं बनेगी। जब फॉर्म नहीं बनेगी तो आपको क्या करना है, डायरेक्ट लिमिट हटा के एच का मान रख लेना है। तो हटाएंगे, जहाँ जहाँ एच है आपको 0 रखना है, एक जगह एच है एक जगह 0 रखो। 3 प्लस 0 का होल स्क्वायर माइनस 1 कितना आएगा, यहाँ से 9 मिलेगा, और 9 और 2 का इंटू करेंगे कितना मिलेगा, 18 माइनस का 1 17, ठीक है। इसकी भी आंसर शीट 17 आई और हमें इसकी भी आंसर शीट 17 मिली, तो दोनों की आंसर शीट क्या मिली, 17 मिली है, ठीक है। अब बताइए जब दो के मान एक जैसे निकले हैं तो तीसरी वाली का मान जरूर निकालेंगे, LHL का जरूर निकालेंगे, वाम पक्ष सीमा का मान, क्योंकि दो मान बराबर निकले। अगर यहाँ पर बाई चांस 3 आ जाता, ठीक है, और यहाँ पर 17 आ जाता तो तीसरी वाली लिमिट का मान नहीं निकालते। इन्हीं दो से हमें पता चल जाएगा कि संतत नहीं होगा x बराबर 3 बिंदु पर, ठीक है, संतत नहीं होगा मेरे भाई। अगर मान बराबर निकले हैं इन दो के, फिर आपको क्या करना है, तीसरी वाली लिमिट का और मान निकालना है, इतना ध्यान रखना आप लोग। तो हम क्या करेंगे, इसी में काम कर लेते हैं, यहाँ पर एल लिख देते हैं, यहाँ पर क्या करते हैं माइनस कर लेते हैं, क्योंकि आपको पता है LHL minus की और RHL plus की, इतना ध्यान रखना है। तो लेफ्ट हैंड लिमिट वाम पक्ष सीमा का मान निकालना है, तो f3 minus 0 यहाँ पर माइनस कर लो, यहाँ पर माइनस कर लो, यहाँ पर माइनस कर लो। अब देखो यहाँ पे कितना मिलेगा बताओ, 3 का स्क्वायर 9, 9 दूनी 18 माइनस 1 17, तो हमें 17 ही मिला LHL का मान। अब हमें पता है तीनों के मान बराबर निकले हैं, तो आपको लास्ट में दो लाइनें लिख देना है।
लास्ट में दो लाइनें लिख देना है, ठीक है। या जैसे फार्मूला पूरा जानते हो वही, वही लिखना है सेम टू सेम। तो यहाँ पर क्या करेंगे, F3 बराबर F3 plus 0 बराबर F3 minus का 0, ठीक है। फार्मूले के रिलेटिव आपने लिखा। अब देखो इसका मान, इसका मान, इसका मान कितना आया था, इन तीनों का मान 17 ही आया था, ठीक है। और यहाँ पे that is लिख देना, अर्थात। अब लास्ट में अता करके लिख दो, क्योंकि यहाँ पर यक्स के दो मान नहीं है ना तीन मान है, केवल और केवल एक मान है, ठीक है। अब अतः लिख लो। अतः आपको पता है प्रश्न जब हल करते हैं तो लास्ट में आपको अतः लिखना पड़ता है, अतः का आधा नंबर मिल जाता है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, अतः x बराबर 3 पर fx। अब प्रश्न में देखो संतत है तो संतत लिखेंगे, सांतत है तो सांतत लिखेंगे। क्या लिखा है प्रश्न में, सांतत लिखा है, और जो प्रश्न में लिखा होता है वही आप लोग लिखना। तो fx सांतत है, ये कंप्लीट हो गया, इसे आप लोग नोट कर लो, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं। अब आगे देखो, अब आ जाओ प्रश्न नंबर 3 में। तो प्रश्न नंबर 3 में कितने पार्ट दिए गए, इसे भी हटा दें, चलो ये भी हट जाता है। प्रश्न नंबर 3 में 4 पार्ट दिए गए हैं, तो यहाँ पे नंबर हम डाल देते हैं। तीसरे का ए देखो, पहले हम लिख देते हैं fx बराबर x minus का 5। यहाँ पर हमें क्या दिया गया है, ए वाले पार्ट में fx का मान दिया गया है। अब x का तो मान दिया नहीं गया, जो हम चेक करेंगे। जब ना दिया जाए x का मान तो क्या लेते हैं, a लेते हैं, इतना ध्यान रखना है। तो इस पर टिक लगा देते हैं, ये हो गया। तो माना x बराबर a belongs to R, ठीक है। इतने पर प्रश्न में देखो सांतत्य लिखा है, ठीक है, सांतत्य लिखा तो सांतत्य लिखो, सांतत्य की जांच, चलो जांच करो। अब क्या करेंगे, हम मान निकालेंगे, पहले निकालेंगे एफ ए का मान, ठीक है। तो एफ ए का मान निकालो तो रखो ए माइनस का 5 निकला, ठीक है। अब आपको क्या करना है, RHL ये निकालो, एफ ए प्लस 0 बराबर, फार्मूला याद रखना, पहले तो आपको फार्मूला ही लिखना है, ए प्लस एच, ठीक है। अब इसका मान निकालो, एफ ए प्लस एच का मान कहाँ से निकालना है, फलन से, जो फलन दिया गया यहीं से। ए प्लस एच कहाँ पे रख देना है, एक्स के स्थान पे रख देना है, एफ ए प्लस एच का मान पता चल जाएगा। तो आपको ये लिखना है limit h tends to 0 f a plus h, यहाँ से निकलेगा।
ठीक है, a plus h क्या आपको बताया हमने ये बताया है कि आपको a plus h फलन में आपको x के स्थान पे रख देना है। यहाँ पर देखो एक जगह x है तो एक जगह आपको क्या रखना है, a plus h, तो f a plus h का मान पता चल जाता है। ठीक है, और माइनस का 5 है तो माइनस का 5 और रखो। अब लिमिट हटाएंगे और h के स्थान पे क्या रख देंगे, 0। क्यों रख देंगे, क्योंकि यहाँ पर जो फलन का मान दिया गया वो अंश में दिया गया है, अंश में दिया गया तो फॉर्म नहीं बनेगी। ठीक है, जब फॉर्म नहीं बनेगी तो लिमिट हटा के डायरेक्ट हम मान यूज़ कर लेते हैं। जब फॉर्म बनती है तो डायरेक्ट नहीं यूज़ करते हैं, ये हमने आपको बेसिक में बताया। ठीक है, अब लिमिट हटाओ, h के स्थान पे क्या रख दो, 0 रख दो, तो a plus 0 minus का 5, आंसर शीट क्या निकली, a minus का 5 निकले। ठीक है, तो इन दोनों के मान क्या निकले, बराबर निकले। अब आप लोग ये बताओ, दोनों के मान बराबर निकले हैं तो तीसरी वाली का मान निकालेंगे। तीसरी वाली का मतलब है LHL का मान, वाम पक्ष सीमा का मान निकालेंगे, क्योंकि जब इसका मान और इसका मान बराबर आ जाए तो तीसरी वाली का और मान हमें निकालना पड़ता है, क्योंकि इन दोनों के मान बराबर आए। अब तीसरी वाली देखेंगे उसका भी मान बराबर आया तो संतत हो जाएगा, और उसका मान बराबर नहीं आया तो ये संतत नहीं होगा। मीन्स जो प्रश्न में है वही हम बोलेंगे, संतत लिखा तो संतत बोल रहे हैं। तो कहने का मतलब ये है कि अगर तीसरी वाली का मान अलग निकला इन दोनों से, ठीक है, तो फलन क्या होगा, संतत नहीं होगा। तो देख लेते हैं हम, ठीक है, इसी में काम कर लेते हैं, आप लोग इतना नोट कर लेना। यहाँ पे क्या कर लेते हैं, यल कर लेते हैं, और यहाँ पर आपको पता है LHL जो फार्मूला होता है वाम पक्ष सीमा का क्या होता है, माइनस का होता है, तो एफ ए माइनस 0। ठीक है, यहाँ पर भी माइनस कर लो। अब इसका भी मान आपको यहीं से निकालना है, क्योंकि फलन का एक ही मान दिया गया है, तो यहीं से आपको दोनों मान मिलेंगे, RHL से भी मिलेगा और LHL से भी मिलेगा। यहीं से आपको क्या करना है, मान लेना है। तो a minus H आपको कहाँ रखना है, x के स्थान पे। तो हमने क्या किया, a minus H x के स्थान पे रख दिया। ठीक है, थोड़ा सा हम रफ कर देते हैं। अब देखो, अब समझ में आया होगा कि a minus H हम कहाँ रखेंगे, x के स्थान पे रख दिया। अब आपको क्या करना है, लिमिट हटा के h का मान रख देना है। ठीक है, डायरेक्ट, क्योंकि आपको पता है फलन का जो मान दिया गया वो अंश में दिया गया, तो फॉर्म नहीं बनेगी। ठीक है, ये बात ध्यान रखना है, अंश में अगर फलन का मान दिया जाए तो फॉर्म नहीं बनेगी। जब नहीं बनेगी तो डायरेक्ट आपको क्या करना है, लिमिट हटा के h के स्थान पे 0 रख देना है। तो a minus 0 minus का 5, तो इसका मान क्या निकला, a minus 5। तो तीनों का मान बराबर निकला। अब लास्ट में आपको एक लाइन लिख देना है, इसको हम रफ कर देते हैं, एक लाइन लास्ट में लिख देना है, that is F A बराबर एफ ए प्लस 0 बराबर f a minus 0 बराबर a minus का 5, तीनों का मान यही निकला था, ठीक है। अगर तीनों का मान बराबर आता है तो फलन कैसा होगा, सांतत्य होगा। तो आपको लिख देना है यहाँ पर अतः x बराबर a पर fx सांतत्य है। क्या यहाँ पे लिख देते हैं, सांतत्य है। आप लोग इसे नोट कर लो, नोट करो, ये हो गया। अब b वाला देखो, fx बराबर 1 अपान x minus का 5 कामा x not equal 5। ये जो x का मान मना किया है कि 5 ना लो, इसका मतलब हम आपको बताएंगे। यहाँ पर भी लिखा है, यहाँ पर भी लिखा है, इसका मतलब सीखो आप लोग कि x not equal 5 प्रश्न में क्यों दिया गया है। यहाँ पर x बराबर 3 दिया गया, यहाँ पे x बराबर 0 दिया गया, इसलिए दिया गया है कि x का मान अगर हम बाई चांस 5 ले लें, इसे रफ कर देते हैं फिर बता रहा हूँ। क्या आप लोगों को हम बता रहे थे, हाँ देख लो। पहले यहाँ पे हम क्या करें, बी वाला पार्ट लिख लेते हैं, लिख लो पहले फिर बता रहे हैं। fx बराबर कितना है, 1 अपॉन x minus का 5, यही है, और फिर कामा x not equal 5। हाँ हम ये बता रहे थे आपको, जैसे x बराबर यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 0 है, वहाँ पे 5 है बराबर, लेकिन यहाँ पर मना किया है। क्यों मना किया है, देखो जैसे fx बराबर कितना है, 1 अपॉन x minus का 5 है। अगर x बराबर आपने 5 इसमें रख दिया, रखो 5, तो 1 अपॉन 5 माइनस का 5 कितना मिलेगा यहाँ पे, देखो 1 अपॉन 0 मिलेगा यहाँ पे। तो 1 अपॉन 0 क्या होता है, इनफाइनाइट होता है, अपरिभाषित। क्या बोलते हैं, अपरिभाषित बोलते हैं। अपरिभाषित का मतलब है जब भी आपको अपरिभाषित मिल जाए तो कहने का मतलब है ये फलन कैसा होगा, परिभाषित नहीं होगा। जब फलन परिभाषित नहीं होगा तो हम फलन बता नहीं पाएंगे कि सांतत्य है या नहीं है। फलन परिभाषित होना चाहिए तभी हम बता पाते हैं कि सांतत्य है फलन या नहीं है। तो याद रखना, इसीलिए इसने मना कर दिया है कि x के स्थान पे 5 ना रखो। अगर आपने 5 रख दिया फलन क्या हो जाएगा, अपरिभाषित हो जाएगा, परिभाषित नहीं रहेगा। जब परिभाषित नहीं रहेगा तो हम नहीं बता पाएंगे कि फलन सांतत्य है या नहीं। तो इसीलिए कहा है कि x 5 ना लो, x का मान 5 ना लो। लेकिन एक बात हमने बताई, ए वाले पार्ट में क्या बताया आपको बताइए, हमने ये बताया कि x का मान तो दिया नहीं गया ना यहाँ दिया गया, तो क्या लेना है, a लेना है। चलो यहाँ पर हम क्या करेंगे, x का मान a ले लेते हैं, x बराबर a belongs to R, और यहाँ पे लिख देना है a not equal 5।
ठीक है, a not equal 5, क्यों? क्योंकि x not equal 5 है, x का मान 5 नहीं लेंगे। तो कहने मतलब है a का मान आप लोग r से लेना है, जैसे हम समझा रहे हैं। वैसे तो a पर हम क्या करेंगे, प्रश्न को हल करेंगे। जैसे a के स्थान पे आप r से मान ले लो, 0 ले लो, 1 ले लो, -1 ले लो, ठीक है। अगर a पर फलन सांतत्य आया तो r के सभी मानों पर, चाहे कोई सा मान ले लो a का, सब पे सांतत्य आएगा अगर a पर सांतत्य आया। लेकिन उसने क्या बताया, 5 को छोड़ के a का मान r से कुछ भी ले लो, फलन अगर सांतत्य है तो a बराबर सांतत्य अगर मिल जाए तो a का मान कुछ भी ले लो तो सांतत्य ही रहेगा। लेकिन बताया कि a के स्थान पर 5 जो है नहीं ले सकते हो, r से a का मान 5 नहीं ले सकते हो, कुछ भी ले लो, ठीक है। इसका मतलब यही है। अब देखो यहाँ पे क्या करेंगे, हम मान निकालेंगे एफ ए बराबर, निकालो डायरेक्ट 1 अपॉन ए माइनस का 5, ठीक है। तो ये आंसर शीट आ गई। अब आपको क्या निकालना है, RHL निकालना है। तो एफ ए प्लस 0 बराबर ये फार्मूला है RHL, ठीक है, एफ ए प्लस एच। अब आपको क्या करना है, ए प्लस एच आपको कहाँ रखना है बताइए, फलन में रखना है, यहाँ पर आपको रखना है, जहाँ पे आपको एक्स दिखता है वहीं पर रख देना ए प्लस एच। तो यहाँ पर क्या करेंगे, लिमिट h tends to 0, इतना लिखने के बाद में अब आपको ए प्लस एच एक्स के स्थान पे रख देना है, एफ ए प्लस एच का मान ज्ञात हो जाएगा। तो 1 अपॉन ए प्लस एच माइनस का 5, ठीक है, इतना रख दिया। अब देखो आप लोग लिमिट हटाएंगे, एच का मान डायरेक्ट रखेंगे या नहीं रखेंगे, पहले ये बताइए। प्रश्न तो नया है ना, तो आपको समझना है कि लिमिट हटाएंगे, एच का मान रखना है या नहीं रखना है। जब फॉर्म बन जाए तो हम क्या करेंगे, लिमिट नहीं हटाएंगे, याद रखना। अगर फॉर्म इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट बन जाए, एक ही बात है, चाहे 0 अपॉन 0 बन जाए या इनफाइनाइट अपॉन इनफाइनाइट बन जाए, तो हम क्या करते हैं, लिमिट नहीं हटाएंगे और एच का मान नहीं रखेंगे। अगर फॉर्म ना बने, कहने का मतलब मेरा है कि अगर फॉर्म ना बने तो आपको लिमिट का मान हटा के डायरेक्ट रख देना है, ठीक है। लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा है कि फॉर्म कब बनती है सर, कब नहीं बनती है। जैसे देखो हम लेते हैं लिमिट थीटा टेंस टू 0, ठीक है।
थीटा टेंस टू 0, वही ले लो जो बेसिक में बताया था, साइन थीटा अपॉन थीटा, ठीक है। हम क्या करेंगे, लिमिट हटाएंगे और थीटा के स्थान पे क्या रख देंगे, 0 रख देंगे, ठीक है। लेकिन उसके लिए आपको रफ कार्य करना पड़ता है। जैसे देखो लिमिट हटाएंगे, थीटा के स्थान पे 0 रखो तो साइन 0 अपॉन 0, ठीक है, तो क्या मिला 0 अपॉन 0। रफ कार्य कहने का मतलब है या तो दिमाग में हल करो या फिर कहीं अलग से आपको रफ कार्य करना है। अगर 0 अपॉन 0 आ जाए तो हम लिमिट का मान नहीं रखते हैं डायरेक्ट, हमें क्या करना पड़ता है, अवकलन करना पड़ता है। ये हमने आपको बात बताई है, यही आपको सीख लेना है। लेकिन यहाँ पर देखो रफ कार्य, चलो यहाँ पे रफ कार्य कर रहे हैं, फॉर्म बनेगी या नहीं बनेगी, तो 1 अपॉन ए प्लस 0, लिमिट हटाएंगे ना, जहाँ पे ऐसे 0 रखो, कितना मिला 1 अपॉन ए माइनस का 5, तो रफ कार्य में क्या मिला 1 अपॉन ए माइनस का 5 मिला, फॉर्म नहीं बने, तो आपको क्या करना है, यही लिख देना है जो रफ कार्य में किया है। देखो यहाँ पे 1 अपॉन ए प्लस 0 माइनस का 5, 1 अपॉन ए माइनस का 5, ठीक है। तो हमें पता चल गया यहाँ पे इसकी आंसर शीट 1 अपॉन ए माइनस का 5। अब देखो इसकी आंसर शीट और इसकी आंसर शीट देखो बराबर है, इन दोनों की आंसर शीट देखो बराबर है या नहीं है, बराबर। जब दोनों की आंसर शीट बराबर है तो आपको तीसरी वाली का और मान निकालना है, LHL का मान और निकालना है। तो इसी में हम काम कर लेते हैं। यहाँ पे क्या करते हैं, आर के स्थान पे क्या रख लेते हैं, एल, और आपको पता है ए माइनस 0, यहाँ पर माइनस कर लो, यहाँ पर माइनस कर लो, यहाँ पर माइनस कर लो, ठीक है। तो आंसर शीट क्या मिलेगी, 1 अपॉन ए माइनस 5 ही निकलेगी। इसको हम रफ कर देते हैं क्योंकि तीनों के मान बराबर आ गए। अब आपको लास्ट में दो लाइनें लिख देना है, लास्ट में क्या लिख देना है, दो लाइनें लिख देना है। That is F A बराबर एफ ए प्लस 0 बराबर एफ ए माइनस 0 बराबर क्या निकला था, 1 अपॉन ए माइनस का 5। तीनों की आंसर शीट बराबर निकली तो फलन कैसा होगा, सांतत होगा। जब तीनों के मान बराबर आ जाएं तो फलन सांतत होगा। आपको लिख देना है यहाँ पे, अतः x बराबर a belongs to are, और यहाँ पे क्या लिख दो, a not equal 5। इतने पर एफ एक्स यहाँ पे लिख दो सांतत है, ठीक है। फिर आपको हम समझा रहे हैं, जैसे x बराबर a हमने एक जनरली नंबर ले लिया, a का मान r से कुछ भी ले लो, अगर x बराबर a पर फलन सांतत है, अगर a का मान r से हम कुछ भी ले लें सभी मानों पर सांतत होगा, लेकिन 5 को छोड़ के। इसको हम रफ कर देते हैं। अगला देखो आप लोग, अगला जो है c वाला देखो, c वाला अंश बटे हर में दिया गया, यहाँ पर हम क्या करते हैं, सी कर लेते हैं, कर लिया सी। यहाँ पर भी आपको चेंज कर लेना है। अब देखो फलन कितना है वहाँ पे, एक्स स्क्वायर माइनस का 25 अपॉन कितना है, एक्स प्लस का 5, ठीक है। और बताया गया है कि एक्स का मान -5 नहीं ले सकते हो। जब एक्स का मान यहाँ पर नहीं दिया गया है, एक्स का मान नहीं दिया गया है, तो बताइए हम एक्स का मान क्या लें। जब प्रश्न में ना मिले तो ए पर काम करते हैं, तो इसे हटा देते हैं, केवल यहाँ पर माइनस का 5 कर लेते हैं। अब देखो सेम टू सेम है, जैसा ये बी वाला है वैसे सी वाला है। बी वाले में 5 बताया, यहाँ पे -5 बताया। कहता है ए का मान आर से कुछ भी ले लो लेकिन -5 को छोड़ के, क्योंकि x not equal -5 है। आपको ये भी बताया हमने, ये अगर हम -5 ले लें तो फलन कैसा होगा, अपरिभाषित। और फलन अगर अपरिभाषित है तो हम बता ही नहीं पाएंगे कि सांतत होगा या नहीं होगा। फलन परिभाषित होना चाहिए, अपरिभाषित नहीं होना चाहिए। इसीलिए मना कर दिया है x not equal -5, x का मान -5 नहीं ले सकते हो। अगर बाई चांस ले लिया तो फलन अपरिभाषित आ जाएगा। तो हमें परिभाषित पर ही काम करना पड़ता है, तभी यहाँ पर बताया है। लेकिन इसका यूज नहीं होता है, x बराबर x not equal 5, x not equal -5, इसका यूज नहीं होता है। लिखा है तो हमने बता दिया, जानकारी दे दी आपको। अब देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एफ ए का मान निकालेंगे। निकालो, डायरेक्ट रखो, एक्स के स्थान पे ए रख दो। तो यहाँ पे क्या करेंगे, फार्मूला लगाएंगे, a plus b into a minus b upon a plus 5। हमने कौन सा फार्मूला लगाया, वर्गांतर नियम लगा दिया। कौन सा फार्मूला लगा दिया, वर्गांतर नियम, a plus b into a minus का वी, ये फार्मूला हमने यूज कर लिया, ठीक है। अब a plus 5 a plus 5 cut गया तो a minus का 5 मिला। क्या मिला, a minus का 5 मिला। अब आपको क्या करना है, आर एच एल और निकालना है, ठीक है। एफ ए प्लस का 0 बराबर limit h tends to 0 f a plus का एच, ये तो है फार्मूला। अब आपको क्या करना है, ए प्लस एच आपको रख देना है एक्स के स्थान पर, तो एफ ए प्लस एच का मान पता चल जाएगा। तो क्या करते हैं हम यहाँ पर लिमिट h tends to 0 रखो ए प्लस एच एक्स के स्थान पर। इस तरफ देखना है आपको, जहाँ जहाँ एक्स है ए प्लस एच रख देना है। तो ए प्लस एच का होल स्क्वायर माइनस का 25 अपॉन यहाँ पे एक्स प्लस 5 है तो एक्स के स्थान पर क्या रखना है, ए प्लस एच और कितना है, प्लस का 5 है। ये हमने मान रख लिया है ए प्लस एच का, ए प्लस एच हमने क्या किया, रख दिया। अब क्या करेंगे, थोड़ा सा हल करेंगे, इसको हम रफ कर देते हैं, थोड़ा हमें स्पेस चाहिए। अब आप लोग देखो यहाँ पे इसके आगे हमने क्या बताया है, प्रश्न जो होता है उसमें अगर फलन का मान दिया जाए अंश बटे हर में तो फॉर्म बनने की संभावना होती है। अगर नहीं है, फॉर्म नहीं बनेगी तो लिमिट का मान हम डायरेक्ट रख लेंगे एच के स्थान पे 0। अगर फॉर्म बनती है तो हम कुछ ना कुछ हल करेंगे पहले, उसके बाद लिमिट का मान रखेंगे। अगर फॉर्म नहीं बनेगी तो डायरेक्ट रख देना है। तो रफ कार्य चेक करो, फॉर्म बनेगी या नहीं बनेगी। रफ कार्य में हम क्या करेंगे, चेक कर लेते हैं। करो चेक, लिमिट हटाओ, एच के स्थान पे 0 रख दो, अपॉन ए प्लस 0 प्लस का 5, ए स्क्वायर माइनस का 25 अपान ए प्लस का 5। तो फॉर्म नहीं बने, बताओ 0 अपान 0 बनी फॉर्म? नहीं बनी। जब ना बने फॉर्म तो आपको क्या करना है, लिमिट का मान डायरेक्ट रख लेना है, क्यों फॉर्म बनी नहीं। अब यही हम यूज़ कर लेंगे, इसमें फॉर्म तो बनी नहीं, वही रफ कार्य यहाँ पे लिखो। जब फॉर्म बनती है तो हम लिमिट का मान डायरेक्ट नहीं रखते हैं, लेकिन फॉर्म तो बनी नहीं है तो आपको क्या करना है, लिमिट हटा के मान रख लेना है। अपॉन ए प्लस 5 का कितना है यहाँ पे, ए प्लस एच है तो क्या रखना है, एच के स्थान पे 0 और प्लस का 5 मिलेगा, और ऊपर कितना है माइनस का 25। थोड़ा सा हल करो, ए स्क्वायर माइनस 25 अपान ए, यहाँ पे स्क्वायर नहीं है, ठीक है, ए प्लस का 5। तो यहाँ पर वर्गांतर नियम लगा लो, ए प्लस 5 ए माइनस का 5 अपान ए प्लस का 5, तो ए प्लस 5 ए प्लस 5 कैंसिल, तो ए माइनस कितना मिला 5, तो इसका मान क्या मिला ए माइनस का 5, ठीक है। और एफ ए का मान कितना निकला था ए माइनस 5, तो दोनों की आंसर शीट क्या निकली, बराबर निकली। अब तीसरी वाली का मान और निकालेंगे, वाम पक्ष सीमा का और मान निकालेंगे। इसी में काम कर लेते हैं, आप लोग क्या करना अलग से नोट करना है। LHL यहाँ पे माइनस कर देते हैं, यहाँ पर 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 हम माइनस कर देते हैं, यहाँ पर माइनस कर देते हैं, बाकी तो सेम है, ठीक है। ए माइनस 5, बाकी तो यहाँ पे ए स्क्वायर मिलेगा, माइनस 25 मिलेगा, ए प्लस का 5, यहाँ पे लगा दिया वर्गांतर नियम A square minus B square, A plus का 5 ए माइनस का 5। अब देखो bracket A plus 5 A plus 5 cancel हो जाएगा, ए माइनस का 5 आया, तो तीनों की आंसर शीट क्या निकली, बराबर निकली है। अब आपको लास्ट में दो लाइनें लिख देना है, लास्ट में कितनी लाइनें लिखना, दो लिखना है। एफ ए बराबर एफ ए प्लस 0 बराबर एफ ए माइनस 0, तीनों की आंसर शीट क्या निकली थी, ए माइनस का 5, ठीक है। अब आप लोग ये बताइए, जब तीनों की आंसर शीट बराबर निकली है तो फलन कैसा होगा, सांतत होगा। तो लिख देना यहाँ पे अतः x बराबर a belongs to R, a not equal minus का 5 पर एफ एक्स क्या है, सांतत्य है। इतना नोट करो, ये हो गया। हम आपको समझा देते हैं। जैसे x बराबर a पर फलन क्या मिला, सांतत्य मिला। A का मान कुछ भी ले लो r से, सभी मानों पर सांतत्य ही ये फलन मिलेगा, केवल -5 को छोड़ के। अगला देखो आप लोग, d देखो, d मापांक दिया गया है, मजा आएगा, मापांक वाला देख लो। इसे हटा देते हैं। अब देखो x का मान कितना लेना है यहाँ पे, चलो हटा देते हैं, पूरा हटा देते हैं। D वाला देखो, तीसरे का d, यहाँ पर हम क्या करेंगे, नंबर चेंज कर लेते हैं। पहले आपको क्या करना है, एफ एक्स का मान रखना है, मोड x minus का 5, ठीक है। इसके दो तरीके हैं लगाने के, इसके क्या हैं, दो तरीके हैं लगाने के। हमने आपको बेसिक में मोड x का उदाहरण दिया था ना, बेसिक प्रश्नावली 5.1 का जब हमने पढ़ाया। जिस स्टूडेंट ने बेसिक नहीं पढ़ा उसको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, पढ़ लेना, क्योंकि वहाँ पर हमने एक उदाहरण लिया था, दो तरीके से बताया था। ऐसे यहाँ पर इसको भी हम दो तरीके से लगा देंगे। पहले हम क्या करेंगे, जैसे ए और जैसा बी वैसा सी की तरह, यहाँ पर ए बी सी हमने जब हल किया तो x का मान नहीं दिया था, तो क्या लिया था, x का मान a लिया था। तो यहाँ पर क्या करेंगे, x का मान a मान लेते हैं। माना x बराबर a पर, और लिख दो a का मान हम ले सकते हैं वास्तविक संख्याओं से, x बराबर a पर सांतत्य की जांच, इतना लिखो, सांतत्य की जांच, ठीक है। D है ना, तो ये हो जाएगा, इसको हम रफ कर देते हैं क्योंकि हमें स्पेस की ज़रूरत है, और एक साथ आपको दो मेथड बताएंगे। <laughs> इसे हटा देते हैं, इसे भी हटा देते हैं। अब देखो यहाँ पर हम क्या करेंगे, पहला मेथड, फिर इसके बाद हम आपको दूसरा मेथड बताएंगे। पहले ये सीख लेना है। एफ ए निकालो तो ए माइनस का 5, बताओ इसे ऐसे बाहर निकाल सकते हैं या नहीं, मापांक से बाहर निकलेगा? बताओ ए माइनस 5 निकलेगा? नहीं निकलेगा। क्यों नहीं निकलेगा? क्योंकि ए क्या है यहाँ पर, एक जनरली नंबर है, फिक्स नहीं है यहाँ पर। जैसे फिक्स अगर होता, जैसे ये फिक्स है तो हमने क्या लिख दिया, 5 लिख दिया मापांक हटा के। -2 है कितना लिख दिया, 2 लिख दिया। या 8 है तो हमने क्या लिख दिया, 8। मापांक हमेशा धनात्मक मान देता है, ये आप लोग पता है। तो हम a minus 5 नहीं लिख सकते मापांक हटा के, क्योंकि a कोई फिक्स नहीं है। A का मान r से कुछ भी ले सकते हो। अगर फिक्स होता तो देखो ये फिक्स है हमने लिखा, ये फिक्स है लिखा, ये फिक्स है लिखा, लेकिन ये फिक्स नहीं है तो इसीलिए हटा नहीं सकते हो। तो यही आंसर शीट रहेगी, मोड a minus का 5। मोड को मापांक भी बोलते हैं। अब आपको क्या करना है, RHL निकालना है। F a plus 0 limit h tends to 0 f a plus का h RHL, ये फार्मूला है दक्षिण पक्ष सीमा का। अब a plus H आपको x के स्थान पर रख देना है, f a plus h का मान ज्ञात हो जाएगा। तो देखो आप लोग लिमिट h tends to 0, यहाँ पे क्या करेंगे, लिमिट h tends to 0, तो मोड पहले लगा लो, x के स्थान पर a plus H रखना है, रख दिया, अब माइनस का 5 मिला। ये बताइए, ये जो प्रश्न में दिया है फलन अंश में है ना, तो फॉर्म तो बनेगी नहीं। Form 0 upon 0, form infinite upon infinite, तो फॉर्म नहीं बनेगी। क्यों नहीं बनेगी? क्यों? फलन जो दिया गया है वो अंश में दिया गया है, अंश में दिया गया फॉर्म नहीं बनेगी। तो जब फॉर्म नहीं बनेगी, लिमिट का मान आपको डायरेक्ट रख लेना है। लिमिट हटाएंगे, h के स्थान पे क्या रख देंगे, 0, डायरेक्ट रखो। A plus 0 minus का 5, तो a minus का 5 मापांक लगा लो, ठीक है। तो इसका मान और इसका मान बराबर निकला है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देख लो, LHL निकालेंगे। LHL का पहले तो formula f a minus 0 limit h tends to 0 f a minus का h, इसका मान और निकालेंगे। क्यों निकालेंगे? क्योंकि इसका मान और इसका मान दोनों का मान बराबर निकला है। जब दोनों का मान बराबर निकलता है तभी तीसरी वाली का मान निकालते हैं वाम पक्ष सीमा का। चलो देखो, a minus का h कहाँ रख देना है, x के स्थान पे रख देना है, तो f a minus h का मान पता चल जाएगा। यहाँ पे रखो, क्या है, मॉड है। पहले हम लिमिट लिखेंगे, limit h tends to 0, फिर मॉड x minus 5 है, x के स्थान पे a minus का h आ जाएगा और माइनस का 5। अब हम लिमिट हटाएंगे और डायरेक्ट h का मान रख देंगे। डायरेक्ट रखे ना, क्योंकि ये अंश में दिया गया, फॉर्म नहीं बनेगी, तो डायरेक्ट रखो लिमिट हटा के, a minus 0 minus का 5, तो आंसर शीट क्या निकली, a minus 5। और मोड लगा रहेगा, a minus 5। इसकी भी आंसर शीट, इसकी भी आंसर शीट बराबर निकली है। और जब बराबर निकली है तो आपको पता है लास्ट में दो लाइनें लिख के और बता देंगे फलन कैसा है, सांतत्य है। क्योंकि जब तीनों की आंसर शीट बराबर निकलती हैं तो फलन सांतत्य ही होता है, ये बात आपको पता हो। तो हम सबसे पहले यहाँ पे दो लाइनें लिखेंगे और उसके बाद में सांतत्य लिख देंगे। इसे भी रफ कर देते हैं, ठीक है, हटाओ। यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखो दो लाइनें लिख देना लास्ट में, यहीं पे लिख देना इसी के आगे एफ ए बराबर एफ ए प्लस 0 बराबर एफ ए माइनस 0, ठीक है। इन तीनों का मान क्या निकला था, मोड ए माइनस का 5, तो तीनों का मान बराबर निकला है, तो आपको लिख देना है अतः एक्स बराबर ए बिलोंग्स टू are पर एफ एक्स सांतत्य है। हो गया ये कंप्लीट। अब इसका दूसरा मेथड देखो, इसे हटा देते हैं, इसे हटा दें, अंश लिखा है। अब दूसरे मेथड से लगवाएंगे। चलो इसे क्या करेंगे, लिखा छोड़ देते हैं, ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसे भी हटा देते हैं। मेथड दो बता रहे हैं आपको, ये फार्मूला याद करना है तभी लगेगा। मॉड एक्स बराबर क्या होता है, जब एक्स का मान 0 से ग्रेटर होता है, 0 या 0 से ग्रेटर, तो एक्स प्लस आता है। एक्स का मान 0 से छोटा होता है तो एक्स माइनस का आता है। अब आपको ट्रिक बताते हैं, जैसे यहाँ पे 0 आया, यहाँ पे 0 आया, कहने का मतलब है यहाँ पर एक्स माइनस 0, नहीं समझ पा रहे हो। देखो जैसे हमने पहले क्या लिखा था, मोड एक्स लिखा था, ठीक है। ये 0 कहाँ से आया हम आपको बता रहे हैं। इसको ऐसे लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं। देखो होता ही यही है, लेकिन 0 लिखा नहीं जाता इसीलिए ऐसे लिखते हैं, होता ये है। तो यहाँ पे 0 है तो वहाँ पे क्या आया है, देखो 0 आया है। अब देखो यहाँ पर हम यूज करेंगे, कैसे करोगे बताओ। यदि पहले शर्त लिखेंगे, यदि यहाँ पे 5 है ना, उस तरफ भेज देंगे तो कितना मिलेगा, इतना मिलेगा। 5 या 5 से बड़ा लेना है तो ये मापांक क्या देगा, प्लस देगा, ठीक है, मोड भी बोलते हैं। यदि जो यहाँ पे होता है उस तरफ लिखना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे 0 है तो यहाँ पे 0 0 आया, यहाँ पे 5 है तो यहाँ पे 5 5 आया। 5 या 5 से बड़ा लेना है एक्स का मान तो प्लस एक्स माइनस 5, और एक्स का मान 5 से छोटा लेना है तो माइनस का आएगा।
ठीक है, अब आपको मान निकालना है, तीनों के मान। अब देखो ये फलन हमने लिख दिया है, बदल के लिख दिया है। अब आप लोग ये बताइए, जब हमने प्रश्नावली 5.1 का बेसिक पढ़ाया तो वहाँ पर हमने आपको बताया जब मझले कोष्टक वाला प्रश्न मिल जाए, अभी तक जो प्रश्न लगा रहे थे तो वो मझले कोष्टक के नहीं थे। देखो पहला रफ कर चुके हैं, दूसरा रफ कर चुके हैं, तीसरा रफ कर चुके हैं, तीसरे में ये लास्ट वाला है। अभी तक जो हल कर रहे थे मझले कोष्टक में हमें फलन का मान नहीं दिया गया था तो हम x बराबर a ले लेते थे, लेकिन मझले कोष्टक वाला अगर प्रश्न मिल जाए आपको तो x बराबर a नहीं लेंगे, इतना ध्यान रखना मझले कोष्टक वाला, क्योंकि x का मान हमें यहाँ से मिल जाता है। कैसे मिलता है हम आपको बता रहे हैं। यहाँ पर देखना है शर्त में, पहली शर्त और ये क्या है दूसरी शर्त है। तो शर्त में ये देखना है बराबर कहीं पर तो नहीं है, अगर बराबर है वहीं से x का मान मिल जाएगा। केवल और केवल मझले कोष्टक में हम x का मान अगर ना दिया जाए तो हम शर्त से ले लेते हैं, ध्यान रखना है। तो x का मान यहाँ से लेना है क्योंकि बराबर है ना, यहाँ पे बराबर नहीं है तो यहाँ पर है, यहीं से ले लो। x बराबर 5, तो हमें fx का मान मिला है और x का भी मान मिल गया है, अब कोई दिक्कत नहीं आएगी। x बराबर 5 पर हम क्या करेंगे, चेक करेंगे सांतत्य है या नहीं। इतने पर सांतत्य की जांच, x बराबर 5 पर सांतत्य की जांच। तो पहले क्या करेंगे, f5 का मान निकालेंगे बराबर, हमने बताया था प्रश्नावली 5.1 का जब बेसिक पढ़ा है, fa बराबर पर निकालते हैं, fa का मान बराबर पर निकालते हैं। अब बराबर देखो कहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे, तो यहाँ पर बराबर दिख रहा है, ये शर्त है, शर्त के सामने देखो फलन का मान यही है x minus का 5, तो आपको 5 रख देना है x के स्थान पे। 5 माइनस का 5 कितना मिला, 0। अब आपको क्या करना है, LHL बाद में पहले RHL निकालो प्लस वाली लिमिट, तो f 5 plus का 0 बराबर limit h tends to 0 f 5 plus का h। ठीक है, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे 5 प्लस h है, देखो अब आपको समझना है क्योंकि मझले कोष्टक वाला फलन आ गया है, समझना है जैसा हम समझा रहे वैसा। देखो जब आपको यहाँ पे प्लस दिख जाए और यहाँ पे 5 है, देखो यहाँ पे 5 है तो यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 5 है, मैचिंग हो जाना चाहिए। यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 5 है, तो एक ट्रिक निकलती है। क्या ट्रिक निकलती है, 5 प्लस एच, अगर प्लस है तो एक्स की तरफ देखता हो, देखो ये सिंबल एक्स की तरफ देख रहा कि ये देख रहा, तो ये देख रहा, ये एक्स की तरफ नहीं देख रहा। तो क्या ट्रिक निकली, कि यहाँ पे 5 है तो यहाँ पर भी 5 होना चाहिए, यहाँ पर भी 5 होना चाहिए। अगर यहाँ पे प्लस है तो x की तरफ देखता हो, उस वाली शर्त में हम उसके सामने जो फलन का मान दिया जाता है वही लेते हैं। तो 5 प्लस है, x की तरफ देखता हो, ये देख रहा है x की तरफ ग्रेटर देन इक्वल, तो इसके सामने जो फलन का मान होता है वही आपको लेना है। ठीक है, x के स्थान पे क्या रख देना है, 5 प्लस h। तो लिमिट h tends to 0, 5 plus h रखो तो 5 प्लस h और माइनस का 5 x के स्थान पे रखना है। ठीक है, अब इससे ये कैंसिल, अब यहाँ पे h बचा, आंसर शीट क्या निकलेगी, 0, क्योंकि लिमिट हटा दी ना, लिमिट हटा दी और h के स्थान पे 0 रख दिया तो कितना मिला, 0। क्यों रख दिया, क्योंकि ये जो यहाँ पर दिया गया वो अंश में दिया गया, फॉर्म नहीं बनेगी, तो इसीलिए लिमिट हटा के डायरेक्ट h का मान हम रख लेते हैं जब फॉर्म नहीं बनती है। तो h का मान जैसे ही हमने यहाँ से लिया 0, तो आंसर शीट क्या निकली, 0, इसकी भी 0, इसकी भी 0। अब देखो LHL F 5 है ना, तो 5 माइनस का 0, ये फार्मूला हम लगा रहे हैं, F 5 minus का h। ठीक है, अब आप लोग ये देखो यहाँ पे 5 माइनस एच का मान कहाँ पे मिलेगा, इसकी ट्रिक समझ में आई। प्लस है तो x की तरफ देखता हूँ, अगर माइनस है तो x की तरफ ना देखता हूँ। तो देखो कौन सी शर्त ऐसी है जिसमें लेस देन हो चाहे ग्रेटर देन, x की तरफ ना देखता हो, ये देख रहा है ये नहीं देख रहा है, देखो ना ये 5 की तरफ देख रहा है, और माइनस होता है तो x की तरफ ना देखता हो, उसी शर्त में हम देखते हैं और उसके सामने जो फलन का मान होता है वही ले लेते हैं। तो इसके सामने क्या है फलन का मान, माइनस एक्स माइनस का 5, तो यही ले लो, और एक्स के स्थान पे क्या रख दो, 5 माइनस का एच रख दो, माइनस, फिर इसके बाद 5 माइनस का एच, एक्स के स्थान पे रख दिया और माइनस का 5 अलग से। ठीक है, अब इसका मान हम क्या करेंगे, निकालेंगे। पहले तो क्या करेंगे, इसे कैंसिल कर देंगे, माइनस माइनस कितना आएगा, प्लस का एच आएगा, और हम लिमिट हटा देंगे, एच के स्थान पे रख देंगे 0। ठीक है, तो 0 ही आएगा। तो इसका मान क्या आया, 0, और इसका मान 0, और इसका मान, तीनों का मान क्या निकला, 0 निकला। एफ 5 पे और एफ 5 प्लस 0 पे और एफ 5 माइनस 0 पे हमें आंसर शीट क्या मिली, हमें 0 मिली। तीनों के मान हमें क्या मिल गए, 0 मिल गए तीनों के मान। कहने का मतलब है तीनों की आंसर शीट हमें मिली है 0। अगर 0 मिली है तो आपको पता है फलन कैसा होगा, सांतत होगा, क्योंकि तीनों की आंसर शीट अगर सेम निकलती है तो फलन सांतत होता है। तो x बराबर 5 पर fx क्या होगा, संतत होगा। ये आप लोग नोट करो, ये हो गया। अब बचे दो प्रश्न, एक चौथा एक पांचवा, वो भी हल करवाएंगे। हम आपको एक बात फिर रिपीट कर रहे हैं, यहाँ पर अगर आपको ग्रेटर और लेस वाला प्रश्न मिला है या कहीं आपको मिल जाए तो यही ट्रिक यूज करना है। अगर प्लस है तो एक्स की तरफ देखता हो, उस वाली शर्त के सामने जो फलन का मान होता है लेते हैं, वही ले लेते हैं। अगर माइनस आपको दिख जाए यहाँ पर तो एक्स की तरफ ना देखता हो, उस वाली शर्त के सामने जो एक्स की तरफ नहीं देखेगा उस वाली शर्त के सामने जो फलन का मान दिया होता है वही हम लेते हैं। इसको हम रफ कर देते हैं। अगला देखो, ये कंप्लीट हो गया। प्रश्न कौन सा है, 4 है। 4 का देखो हल। सबसे पहले फलन का मान हम रख लेंगे। क्या है, n की पावर n है, n की पावर n है कि x की पावर n है, n की पावर n है कि x की पावर n है, अभी देख लेते हैं। पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पर 4 नंबर लिख देते हैं, चेक कर लेते हैं कि n की पावर n है कि x की पावर n है। x की पावर n है, यहाँ पर क्या कर लेते हैं, x कर लेते हैं, x है, ठीक है। तो x की पावर n है और बताया है कि x बराबर n पर संतत है, ये सिद्ध करना है, लिखा है। और बताया n एक धन पूर्णांक है। धन पूर्णांक जानते हो, यहाँ पर क्या लिखा है, धन पूर्णांक। इसका मतलब है n belongs to I plus, I plus जानते ही हो आप लोग, 1 2 3 डॉट डॉट डॉट, ऐसे आपको एक से आगे जो भी लेना है ले सकते हो, ठीक है। इसको हम n भी बोलते हैं। प्राकृतिक संख्याएं, प्राकृतिक संख्याएं भी एक से शुरुआत होती है, 1 2 3 4 5 डॉट डॉट डॉट, ठीक है। तो आई प्लस और n दोनों सेम होते हैं। यहाँ पर बताया है x बराबर n पर सिद्ध करना है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे क्या करेंगे, x बराबर n और यहाँ पे बिलोंग्स टू I plus लिखो। अभी जो हम प्रश्न 3 हल कर रहे थे वहाँ पे x का मान a हमने लिया था, तो वहाँ पे कुछ नहीं था तो हमने r ले लिया। जब आपको बताया ना जाए कि प्राकृतिक संख्याओं से लेना है कि किससे लेना है, तो आपको वास्तविक संख्याओं से लेना है a। और जब बता दे यहाँ पर जैसे n है और बता दिया n क्या है, एक धन पूर्णांक है, तो यहाँ पर n belongs to I plus, इसका मतलब है n का मान हम आई प्लस से कुछ भी ले सकते हैं। तो हम पहले क्या करेंगे, x बराबर n पर बताया गया है, सिद्ध कीजिए। x बराबर n पे सिद्ध हो जाएगा। फिर आपको पता है n का मान i plus से कुछ भी ले लो, चाहे 1 ले लो, चाहे 2 ले लो, चाहे 3 ले लो, चाहे 50 ले लो, चाहे 15 ले लो, सभी अगर n पर संतत आ गया तो I plus में n का मान कुछ भी ले लो, सभी पर क्या आएगा, संतत ही आएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, x बराबर n पर संतत की जांच, जो प्रश्न में लिखा होता है वही आपको लिखना है। अगर सांतत लिखा है सांतत लिखना है, संतत लिखा है तो संतत लिखना। संतत की जांच। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, मान निकालना है। तो एफ एन डायरेक्ट रखो, x के स्थान पर n, power कितनी है n। ठीक है, अब RHL निकालो, एफ एन प्लस 0 बराबर limit h tends to 0 f n plus का h। ठीक है, अब आपको क्या करना है, RHL का मान निकालना है, तो लिमिट h tends to 0। अब देखो n plus H है, अब आपको x के स्थान पे रख देना है, तो एफ एन प्लस एच का मान ज्ञात हो जाएगा। यहाँ पे रखो तो n plus H की होल पावर क्या है n, केवल और केवल x बदलता है, x change होता है और कुछ नहीं चेंज होगा। तो यहाँ पे पावर n है, पावर n नहीं चेंज होगी, केवल x change होगा। अब देखो लिमिट हटा के h के स्थान पे 0 रख देना है डायरेक्ट, क्योंकि जो यहाँ पर है ना वो क्या है, अंश में है, अंश में है तो फॉर्म तो बनेगी नहीं, फॉर्म नहीं बनेगी तो डायरेक्ट रखो। जब फॉर्म बनती है तब हम लिमिट का मान डायरेक्ट नहीं रखते हैं। तो लिमिट हटा के h के स्थान पे क्या रख दो, 0। तो हमें क्या पता चला, n की पावर n। ठीक है, चाहो तो ब्रैकेट का यूज कर लो। ये आंसर शीट आई n की पावर n, तो इसकी और इसकी आंसर शीट और इसकी आंसर शीट दोनों की सेम निकली है, निकली है सेम। अब देखो तीसरी वाली और देखो LHL, तो यहाँ पे n कर लेते हैं, n बताया है, इसी फार्मूले को यूज़ कर लेंगे, इसे हटा देते हैं। ठीक है, चाहो तो ये भी हटा दो। अब देखो इसका मान निकालो, क्योंकि जब इसका मान और इसका मान बराबर निकला है ना, तो आपको तीसरी वाली का और मान निकालना है, वाम पक्ष सीमा का। ठीक है, और वैसे भी बताया सिद्ध कीजिए, तो सिद्ध में क्या होता है, तीनों के मान बराबर ही आते हैं। तो यहाँ पर n minus H है, रख दो, x के स्थान पे क्या रख दो, n minus H. तो n minus H की होल पावर कितनी आएगी, n। Limit हटाते हैं, h के स्थान पे क्या रखते हैं, 0। तो n की पावर क्या निकली, n निकली। तो अब देखो आंसर शीट, n की पावर n, n की पावर n और वहाँ पे n की पावर n। अब आपको डायरेक्ट लिख देना है, लास्ट में क्या लिखना है, एफ एन बराबर एफ एन प्लस का 0 बराबर एफ एन माइनस का 0। आंसर शीट क्या निकली, एन की पावर एन। तीनों की आंसर शीट क्या निकली, बराबर निकली है। तो जब बराबर निकली है लिख दो अतः x बराबर एन पर x बराबर n belongs to I plus पर एफ एक्स संतत है। संतत लिखा है प्रश्न में, अगर संतत लिखा है तो संतत लिखो। ये कंप्लीट हो गया, आप लोग नोट करो इसे। यहाँ पर कुछ समझाते हैं, जैसे x बराबर n पर फलन क्या आ गया, संतत आ गया। अब n का मान i plus से कुछ भी ले लो, सभी मानों पर क्या आएगा, संतत ही आएगा। चलो इसे हटा देते हैं। अब अगला देखो, इसमें तो ज़्यादा काम नहीं था क्योंकि x बराबर केवल और केवल एक मान दिया गया था, x बराबर n। अब पांचवा देखो, इसे हटा देते हैं। पांचवें में फलन का मान लिखो सबसे पहले। तो फलन का मान जो दिया गया मजले कोष्टक दिया गया। क्या दिया गया, मजला कोष्टक। तो मजले कोष्टक में हमने आपको बताया क्या करना पड़ता है। तो 5 वाला हम यहाँ पे लिख देते हैं, दिया गया फलन। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, फलन लिख देना है, वो भी मजले कोष्टक में दिया गया। x बताया है तब आता है जब x का मान 1 या 1 से छोटा लेना है। यहाँ पे 5 लिखा है, यदि यहाँ पे x greater than 1 बताया है, x का मान 1 से अगर बड़ा लिया तो कितना मिलेगा, 5 मिलेगा। अब देखो यहाँ पर x के मान दिए गए, अगर ना दिए गए हों तो x बराबर यहाँ से ले लेना, x का मान यहाँ से ले लेना बराबर से, ठीक है। ये बात आपको पता है, जब भी मजले कोष्टक वाला प्रश्न आ जाए, फलन का मान मिल जाए मजले कोष्टक में, तो जब x का मान ना मिले तो आपको बराबर से ले लेना है। जहाँ पर लगा हो, अगर यहाँ पे लगा तो यहाँ से, यहाँ पे लगा तो यहाँ से। लेकिन यहाँ पर x के मान दिए गए हैं, एक 0 दिया गया, एक 1 दिया गया, एक 2 दिया गया है। हमने आपको ट्रिक बताई कि x की तरफ देखता हो प्लस अगर है, x की तरफ ना देखता हो माइनस अगर है, तो ये ट्रिक इसमें काम करेगी। क्योंकि यहाँ पे देखो 1 है, यहाँ पे 1 है, यहाँ पे 1 है। x का मान जो भी मिल जाए और आपको यहाँ पर मैचिंग देखना है। मैचिंग आपने देख ली कि यहाँ पे 1, यहाँ पे 1, यहाँ पे, तो इसके लिए तो ट्रिक लग जाएगी। ग्रेटर और लेस वाले में क्या होता है, जब प्लस आ जाए तो x की तरफ देखता हो, उस शर्त में देखते हैं और उसके सामने जो फलन का मान होता है ले लेते हैं, और माइनस अगर हो तो ना देखता हो तो उस वाली शर्त के सामने क्या करते हैं, हमें फलन का मान लेना पड़ता है।
अब जी x बराबर 0 और 2 है, x बराबर क्या है, 0 है और 2 है, इसके लिए ट्रिक काम नहीं करेगी, ठीक है। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम एक रेखा लाइन खींचेंगे, यहाँ पर प्लस इनफाइनाइट और यहाँ पर इधर आएगा प्लस, इधर आएगा माइनस, बीच में 0, 0 के राइट चलेंगे प्लस की ओर, 0 के राइट चलेंगे प्लस की ओर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बताया है बराबर, क्या बताया है, लेस देन इक्वल 1 और यहाँ पे ग्रेटर देन 1 है। यहाँ पे बताया है कि x का मान 1, ठीक है, तो यहाँ पर हमने क्या कर लिया 1, इसी से देखना है x का मान, फिर उसके बाद ये देखना है यहाँ पे मिला है, ठीक है। तो हमने ये क्या कर लिया, रंग लिया है, क्योंकि ये आपने क्लास 11th में सीखा है, क्लास 11th में सीखा है ये रंगना, जब भी इक्वल होता है तो 1 को लेते हैं। अब देखो यहाँ पे बताया कि 1 या 1 से लेस x का मान, तो इधर चलेंगे माइनस की ओर, क्योंकि 1 या 1 से कम लेना है, तो आपको पता है लेफ्ट की ओर माइनस की संख्या मिलती है, वही कम होती हैं। अब देखो यहाँ पे बताया है x greater than 1, तो यहाँ पे बराबर नहीं है, तो ये हम लेंगे नहीं, इसके पास जाएंगे, 1 नहीं लेंगे, क्योंकि बताया 1 को छोड़ के 1 से ग्रेटर लेना है, तो हम लेंगे 1.0 नहीं 1.1 लेंगे, 1.2 लेंगे, लेकिन 1 नहीं लेंगे, ठीक है। तो इतना ध्यान रखना। ये रेखा लाइन हमने बना दी है और आपको समझना है, क्योंकि x बराबर जब 1 लेंगे उसके लिए ये काम नहीं करेगी। किसके लिए काम करेगी, x बराबर 0 और x बराबर 2, x बराबर 0 और x बराबर 2 के लिए ये रेखा लाइन है, x बराबर 1 के लिए काम नहीं करेगी। देखो अब पहले हम क्या करेंगे, x बराबर 0 पर, x बराबर 0 पर चेक करेंगे, क्योंकि प्रश्न ने बोला है क्या fx जो है परिभाषित फलन x बराबर 0, x बराबर 1 तथा x बराबर 2 पर संतत है, ठीक है। तो हमें चेक करना है पहले 0 पर, f0 निकालेंगे। तो देखो 0 कहाँ पे मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे बताया 1 या 1 से छोटा, यहाँ पे 1 या 1 से बड़ा लेना है, तो 0 देखना है। 0 किधर मिला, 1 से छोटा, मतलब 1 से लेफ्ट में मिला ना, तो 1 से छोटा है ना 0। तो देखो किस शर्त में मिला, इस वाली शर्त में मिला, देख लो 0 यहीं पे पीछे है। तो इसी में बताया गया है कि x का मान 1 या 1 से छोटा अगर है तो आपको फलन का मान x लेना, तो ये 0 छोटा है, 1 से छोटा है, तो इस शर्त के सामने x फलन का मान लेना है। तो फलन का मान क्या है, x है, तो x के स्थान पे क्या रख देना है, 0, इसका मान आ गया। अब देखो RHL, f 0 प्लस 0 निकालो, लिमिट h tends to 0, तो f 0 plus का h, ठीक है। अब आपको क्या करना है, 0 प्लस ऐसे रखो, जब ग्रेटर और लेस वाला प्रश्न मिल जाए तो हम इसे हल नहीं करते हैं। कहने का मतलब है 0 प्लस h को हम एफ एच नहीं लिखेंगे, ठीक है, हम इसको एफ एच नहीं लिखेंगे, क्योंकि अगर लिख दिया फिर ट्रिक काम नहीं करती है। ट्रिक तभी काम करती है जब 0 प्लस लिखा हो, ठीक है। अब देखो इसने बोला है 0 में कुछ प्लस हो रहा है, ये एच जो होता है बहुत छोटा मान होता है, एच टेंड्स टू 0 है ना, बहुत छोटा मान होता है, मतलब 0 में बहुत छोटी संख्या जुड़ रही है, तो बहुत छोटी संख्या जुड़ रही है तो कहाँ पे मिलेगी, 0 के यहाँ पे मिलेगी पास में, तो रहेगा तो 1 से छोटा ही। तो कौन सी शर्त है, यही तो शर्त है, 1 या 1 से छोटा। तो इस शर्त के सामने फलन का मान क्या है, x, तो आपको x के स्थान पे क्या रख देना है, 0 प्लस एच, तो इसका मान हमें पता चल जाएगा f 0 plus h का, रख दो। अब लिमिट हटाओ, h के स्थान पे 0 रख दो, 0 प्लस 0 कितना मिलेगा, 0, इसका भी मान 0, इसका भी मान 0। अब आपको क्या करना है, LHL और निकालना है, LHL f 0 minus 0, ये फार्मूला है, फार्मूला याद कर लेना है, h tends to 0 f 0 minus h, ठीक है। अब यहाँ पे देखो 0 में बहुत छोटी संख्या माइनस हो रही है, 0 में बहुत छोटी संख्या माइनस हो रही है, तो यहाँ पर कहीं मिलेगी, यहाँ पर कतई पास में मिल जाएगी, तो रहेगा तो 1 से छोटा ही। तो कौन सी शर्त है, यही शर्त है, 1 से छोटा, 1 या 1 से छोटा एक्स का मान। तो आपको ये लेना है, इसके सामने जो फलन का मान दिया गया रख दो, एक्स के स्थान पे क्या रखना है, 0 माइनस एच, तो लिमिट h tends to 0 0 minus का एच। अब एच के स्थान पे क्या रख देंगे, 0 रख देंगे, लिमिट हटा के, क्योंकि अंश में दिया गया फॉर्म नहीं बनेगी, तो जब फॉर्म नहीं बनेगी लिमिट हटाएंगे ना, एच के स्थान पे क्या रख देंगे, 0, 0 माइनस 0 0। तो तीनों की आंसर शीट क्या निकली, इसकी 0, इसकी 0 और उसकी भी 0। तो that is f 0 का मान, f 0 plus 0 का मान और f 0 minus 0 का मान क्या निकला, 0 निकला। तीनों की आंसर शीट बराबर आ गई। जब बराबर आ गई तो आपको पता है फलन क्या होगा, सांतत्य होगा। लिख दो यहाँ पे, अतः x बराबर 0 पर एफ एक्स सांतत है या संतत है। देख लो प्रश्न में क्या लिखा, संतत लिखा है, तो आपको संतत लिखना है, जो प्रश्न में लिखा होता है वही लिखना है, संतत है। ये कंप्लीट हो गया, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं और आपको x बराबर 1 पर बताएंगे। इसको हटा देते हैं, आप लोग नोट करते रहा करो।
यहाँ पर हटा देते हैं इसको, x बराबर 1 पर देखो, यहाँ पर देखो, ठीक है, f1 x बराबर 1 पर क्या बताई थी, ये रेखा लाइन जो है काम नहीं करेगी। अब आपको ट्रिक जो हमने बताई थी, मैचिंग जब हो जाए तो ट्रिक से काम करो। यहाँ पे देखो 1 है तो 1 यहाँ पे 1 यहाँ पे। अब आपको यह 1 का मान निकालना है तो बराबर देखो कहाँ पे है, बराबर इसमें है, यहाँ पे तो नहीं है, यहाँ पर है, तो बराबर के सामने फलन का मान लेते हैं। तो बराबर के सामने क्या है, x है, रख दो x के स्थान पे 1, तो इसका मान पता चल गया। अब RHL निकालो, f1 plus 0 limit h tends to 0 f1 plus h। अब यहाँ पे ट्रिक यूज हो जाएगी, कौन सी यूज होगी, 1 प्लस h है, तो कहने का मतलब है f1 plus h का मान निकालना है। fx के कितने मान है, 2 है, तो शर्त से ही पता चलेगा कौन सा लेना है कौन सा नहीं लेना है। जब 1 प्लस आपको दिख जाए, देखो इतना दिख जाए 1 प्लस, और 1 जो है मैच होना चाहिए, तो मैच तो पहले से है, तो अगर 1 प्लस है तो x की तरफ देखता हो, उस शर्त के सामने फलन का मान लेंगे। x की तरफ कौन देख रहा, ये देख रहा कि ये देख रहा, ये देख रहा है, प्लस पे x की तरफ देखता हो, चाहे ग्रेटर हो चाहे लेस हो, उससे कोई मतलब नहीं है। अगर 1 प्लस है तो x की तरफ देखता हो, तो ये नहीं देख रहा है लेकिन ये सिंबल देख रहा है, तो इसके सामने क्या है, फलन का मान 5 है, तो 5 ले लेना है। तो लिमिट h tends to 0, हमने 5 ले लिया। अब आपको पता है यहाँ पर कहीं h दिख रहा है आपको, नहीं दिख रहा है, तो लिमिट ऑटोमेटिक हट जाती है। जब h ना हो तो लिमिट ऑटोमेटिक हट जाती है। तो 5 आया, इसका मान 1 आया और इसका मान 5 आया। तो बताइए तीसरी वाली का मान निकालेंगे? नहीं निकालेंगे। क्यों नहीं निकालेंगे? क्योंकि इन दो से ही पता लग जाएगा फलन सांतत है या नहीं। तो मान बराबर नहीं है तो फलन सांतत नहीं होगा। तो that is लिख दो, लास्ट में दो लाइनें लिखना है, f1 not equal f1 plus 0। जब बराबर नहीं आए दोनों के मान तो तीसरी का मान नहीं निकालेंगे, याद रखना। अतः लिख दो, अतः x बराबर 1 पर fx संतत नहीं है। क्या लिख दो यहाँ पर, संतत नहीं है। अब आ जाओ x बराबर 2 पर, तो इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। x बराबर 2 पर देखो आप लोग, x बराबर 2 पर, अब बताइए x बराबर 2 ट्रिक काम करेगी नहीं करेगी? अब रेखा लाइन यूज करेंगे x बराबर 2 पे। चलो अब देखो कहाँ पे मिलेगा 2, यहाँ पे मिला है 2, मतलब 1 से बड़ा है 2, तो 1 से बड़ा यहीं पे बताया है कि x का मान 1 से बड़ा अगर है तो फलन का मान कितना लेना है, इतना लेना है, तो डायरेक्ट रखो 5। अब निकालो RHL, ठीक है, RHL right hand limit f2 plus 0 limit h tends to 0 f2 plus का h, ठीक है। अब देखो यहाँ पर 2 प्लस है, 2 में प्लस हो रहा है, बहुत छोटी संख्या हो रही है, तो इसके आगे मिलेगी यहाँ पे, लेकिन है तो 1 से बड़ा, है तो 1 से बड़ा, तो x का मान 1 से बड़ा इसी में तो मिलेगा। इसके सामने आंसर शीट देखो 5 है, तो 5 आपको रख लेना है। लिमिट h tends to 0 हमने 5 रख लिया, आपको पता है h नहीं है तो लिमिट ऑटोमेटिक हट जाती है। तो इन दोनों के मान क्या निकले, बराबर निकले। अब आपको क्या करना है, LHL और निकालना है। F2 minus 0 equal limit h tends to 0 f2 minus का h, f2 minus का h। अब देखो यहाँ पे 2 में से बहुत छोटी संख्या माइनस हो रही है, 2 में से बहुत छोटी संख्या माइनस हो रही है, तो यहाँ पर आएंगे 2 से थोड़ा पीछे आएंगे, रहेगा तो 1 से ग्रेटर, तो किस में मिलेगा, इसमें मिलेगा। x का मान अगर 1 से ग्रेटर है तो इसके सामने वाला फलन का मान लेना है, तो 5 ले लो यहाँ पर भी, लिमिट h tends to 0 5 ले लिया। अब लिमिट हटाएंगे क्योंकि यहाँ पे h नहीं है तो लिमिट ऑटोमेटिक हट जाती है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, 5 लिख देंगे। अब देखो इसका मान, इसका मान और उसका मान, तीनों का मान बराबर आया, तो फलन कैसा है, सांतत्य है x बराबर 2 पर। तो लास्ट में दो लाइनें लिख दो, f2 equal f2 plus 0 equal f2 minus 0 equal कितना आया, 5 आया, ठीक है। अतः लिख दो जब तीनों मान बराबर हैं, अतः x बराबर 2 पर fx, हमने अलग अलग यहाँ पे अतः अतः लिखा। अगर चाहते हो कि टोटल हम लिख दें, क्योंकि यहाँ पे अगर सभी पर होता शांत तो टोटल एक बार लिख देते, लेकिन आप अतः अतः अलग अलग कर सकते हो, हर एक मान के लिए लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आती है। अतः x बराबर, हमने ये बात बताई आपको कि अतः प्रश्न में एक ही बार लिखा जाता है, यही बात बताई, लेकिन अगर चाहते हो कि अलग अलग मान पर हम लिख दें तो लिख दो, वो भी गलत नहीं है। तो अतः x बराबर 2 पर fx क्या है, संतत है। देख लो यहाँ पे संतत है या नहीं है, क्योंकि तीनों मान बराबर आए हैं तो संतत है, ठीक है। तो ये आप लोगों को हमने यहाँ पर 1 से लेके 5 प्रश्न हल करवाए इस क्लास में, इसको आप लोग नोट कर लो। f2 का मान 5 आया था, 2 प्लस 0 का मान 5 आया था, 2 माइनस यहाँ पे देखो 2 प्लस एच का, ठीक है, अब 2 प्लस 0 2 माइनस 0 मान बराबर आया तो ये हो गया ना संतत। चलो 5 हो गए, बहुत हो गए, ठीक है। अब आपको नेक्स्ट क्लास में हम आपको इसके बचे हुए प्रश्न हल करवाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर लाइक कर दिया करो। अगर इस चैनल से जुड़ना चाहते हो तो इस चैनल का सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करो। और अगर आप लोग चाहते हो कि इसी प्रकार से प्रश्नों को हल करवाएं तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर किया करिए, ठीक है। तो अगली क्लास लेकर आएंगे, बचे हुए प्रश्न हल करवाएंगे प्रश्नावली 5.1 के। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है, धन्यवाद।